भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने Project Engineer की वैकेंसी अनाउंस कर दी है और यहाँ पे सैलरी 55,000 तक आपको मिल जाएगी। अगर आपने बी बी टेक किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। लगभग 10 वैकेंसी होने वाली है और बहुत बढ़िया सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो क्या है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। वैसे तो हम सभी का ड्रीम होता है कि हम IIT से इंजीनियरिंग करें, बट बहुत कम लोगों का ये ड्रीम पूरा होता है। तो अगर आप भी उन स्टूडेंट में से हो जो अपना आईआईटी का एडमिशन मिस कर दिए हो या फिर आप एडमिशन लेना चाहते थे आईआईटी में बट आपका एडमिशन नहीं हुआ है, तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लेके आ रही है Unacademy. Unacademy के कोर इंजीनियरिंग ब्रांच वालों ने एक टाई अप किया है iHub Divyasampark IIT Roorkee के साथ और वहाँ से वो बहुत बढ़िया गाइडेंस आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। अगर आपका भी ड्रीम था कि आप आईआईटी से सीखना चाहते हो या फिर आईआईटी प्रोफेसर से सीखना चाहते थे तो आपके लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी Unacademy लेके आ रही है। अगर आप जॉब रेडी होना चाहते हो तो Unacademy आपके लिए लेके आ रही है job ready courses for mechanical, electrical, electronics और सिविल वालों के लिए। अगर आप इन चार ब्रांचेस से हो और आप करना चाहते हो जॉब रेडी कोर्सेज तो आपके लिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको कोर्सेज जो सिखाए जाने वाले हैं वो आईआईटी के प्रोफेसर की तरफ से सिखाए जाएंगे। प्लस यहाँ पे आपको प्लेसमेंट और Internship Assistantship भी प्रोवाइड करने वाले हैं। प्लस ये जो कोर्सेज रहेगा उस पर आपका सर्टिफिकेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा जो IIT Roorkee की तरफ से आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको इंक्यूबेशन फंड भी मिलेगा 40 लैक्स तक, जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। तो यहाँ पे क्या-क्या कोर्सेज वो सिखाने वाले, जैसे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो चीज़ें एडवांस होने वाली है या फिर एडवांस VLSI की जो टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पे आपको सिखाई जाएगी, प्लस ड्रोन टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पे सिखाने वाले हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सीखने मिल जाएंगी। तो इसमें आप एनरोलमेंट करना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट बात है, Unacademy 25 जून को आपके लिए बहुत सारी चीज़ें लेके आ रही है, जैसे स्पेशलाइजेशन workshop IITian की तरफ से, मतलब आईआईटी में जो ग्रेजुएट हुए हैं वो आपको यहाँ पे सिखाएंगे कि जॉब ओरिएंटेड क्या स्किल लगता है और आप वो स्किल कैसे सीख सकते हो, वो आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो इसमें भी एनरोलमेंट करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पे मास्टर क्लास भी अनाउंस कर दिया गया है जो सिविल इंजीनियरिंग वालों के लिए है, कि यहाँ पे जो मास्टर क्लास है वो होने वाला है mastering bending moment and shear force diagram. अगर आपको इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन सीखना है तो इस मास्टर क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन सिखाए जाएंगे कि इंडस्ट्री में ये सभी चीज़ें कैसे यूज़ की जाती है या फिर कंस्ट्रक्शन साइट पे आपको ये चीज़ें कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, वो आपको यहाँ पे बहुत बढ़िया चीज़ें सिखाई जाएंगी। तो सौ-, बहुत सारे मास्टर क्लास यहाँ पे अनाउंस किए हैं, बहुत सारे सेशन यहाँ पे अनाउंस कर दिए हैं। सभी जो सेशन है वो 25 जून को होने वाला है और उसका सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से एनरोलमेंट कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए कि कब ये सेशन चालू हो रहा है और डेफिनेटली आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और एनरोलमेंट करते समय आपको कोड यूज़ करना है जो कि है नोकुलेटर K N O W C L A T R, जिससे आप ये session free of cost attend कर सकते हो। अभी बात करते हैं बेल ने जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया उसके बारे में, तो क्या है नोटिफिकेशन उसके बारे में बात कर लेते हैं।
तो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन अनाउंस कर दिया है। क्या है नोटिफिकेशन, उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे अवेलेबल है। पहली जो वैकेंसी है वो है Project Engineer के लिए, टोटल दस वैकेंसी होने वाली है। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी यहाँ पे दिया गया है। सैलरी की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट ईयर के लिए फोर्टी थाउजेंड की सैलरी आपको मिलेगी, सेकंड ईयर के लिए फोर्टी फाइव, थर्ड ईयर के लिए फिफ्टी थाउजेंड और फोर्थ ईयर के लिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड की सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है। जॉब लोकेशन भी यहाँ पे दिया गया है, पोस्टिंग की लोकेशन भी यहाँ पे दिया गया है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप पोर्ट ब्लेयर में जॉब करना चाहते हो, कोची में या फिर गोवा में या फिर मुंबई में, तो आपके लिए बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे अवेलेबल है। तो अभी बात करते हैं इसकी एज लिमिट की। एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे thirty two years age limit होने वाली है। आप यहाँ पे देख सकते हो thirty two years age limit होगी। और अगर आप S C S T candidate हो तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन, ओबीसी के लिए यहाँ पे तीन साल का रिलैक्सेशन मिलने वाला है। ओके, अभी बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन, ई एन टी या फिर टेलीकम्युनिकेशन किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 55% मार्क्स होने चाहिए आपके बी बी टेक में, तो ही आप अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, मिनिमम टू साल का एक्सपीरियंस होगा तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। एक्सपीरियंस वालों के लिए जॉब है, बट बहुत बड़े जॉब है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली अप्लाई करना। यहाँ पे अगर आपको ये जॉब में इंटरेस्टेड नहीं है तो आप Unacademy की जो चीज़ें हैं उसमें ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे आपको बहुत सी चीज़ें सीखने मिल जाएगी। अभी बात करते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो यहाँ पे जो दो स्टेज में सिलेक्शन होने वाला है, पहला जो स्टेज रहेगा वो रिटन टेस्ट, सेकंड जो स्टेज रहेगा वो इंटरव्यू। रिटन टेस्ट को यहाँ पे 85% का वेटेज है और 15% का वेटेज यहाँ पे इंटरव्यू को दिया गया है। तो ऑन that basis यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में बाद में बात करते हैं, बट अप्लाई करते समय आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करनी पड़ेगी। फोर हंड्रेड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी रहेगी, प्लस जी एस टी अलग से आपको पे करना पड़ेगा। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें है कि S C S T candidate के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, बाकी स्टूडेंट्स को यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी पे करनी पड़ेगी। इसके लास्ट डेट की बात करें तो 28 जून तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। 28 जून इसका लास्ट डेट होने वाला है। अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना पड़ेगा, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से आ सकते हो। तो I hope आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई रहेंगी। फिर भी आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूँगा। और आप जॉब के लिए स्ट्रगल कर रहे हो तो Unacademy के जॉब रेडी कोर्सेस है वो ज्वाइन कर लेना, जिससे आपको बहुत बढ़िया बेनिफिट मिलने वाला है। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।